So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईसीपी के बारे में। चलेंगे आईसीपी के चार्ट पे और स्टडी करेंगे प्राइस एनालिसिस कैसे मूव कर रहा है आईसीपी, प्लस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने की कोशिश करूंगा आपको इस वीडियो में कि अगर आपको डंप आता है तो आपको कौन से पॉइंट्स है जहाँ पे आप जो आईसीपी को थोड़ा थोड़ा कम्बिनेशन कर सकते हो ताकि आप लॉन्ग टर्म ऑल सीजन में अच्छे गेंस कर पाओ। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, कोशिश करें कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड यस प्लीज़ वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और हमारा कंटेंट आगे तक पहुंचता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सो, सीधा शुरू करते हैं। करंटली लेके कल से लेके अब तक अगर हम मार्केट कैप की बात करें कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं देखने को मिली है। 0.14% का इंक्रीज ही देखने को मिला है लास्ट 24 आवर्स में। जो चीज़ मैं देख रहा हूँ, कल जब हमको एक न्यूज़ मिली कि जो ईटीएफ है, स्पॉट ईटीएफ, वो रिजेक्ट हो गया, उसके बाद बिटकॉइन ने डंप ज़रूर दिखाया बट स्टिल बहुत ज़्यादा नहीं दिखाया, विच इज़ अ गुड कह सकते हैं कि हमारा 60,000 जो सपोर्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आने वाले दिनों में, तो मेक श्योर उसको वॉच आउट पर रखें। प्लस लास्ट 24 आवर्स में जो ट्रेड वॉल्यूम है वो 20% डिक्रीज हुई है, जिसके करके मार्केट में हमको वॉल्टिलिटी देखने को नहीं मिली है ज़्यादा। आईसीपी की बात कर लेते हैं। करंटली आईसीपी 47.10 पे है डॉलर्स पे एंड 2.85% का इंक्रीज दिखाया है। कल का लोस 44.62 था और हाईएस्ट 48.94, तो ऑलमोस्ट हमको देखने को मिला है थ्री एंड हाफ फोर डॉलर्स का मूवमेंट देखने को मिला है, जिसमें मार्केट कैप 2.85% से अप है। बट अगर आप देखें हमको जो अच्छी ये जो एक रैली देखने को मिली है, इसका रीज़न था कि हमारा जो बिटकॉइन हाँ साइडवेज मूवमेंट कर रहा है और जो बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है वो गिरती है, प्लस जो ऑल्ट कॉइन्स की डोमिनेंस है वो बढ़ती है, तब हमको प्राइस एक्शन ऐसा देखने को मिलता है। एंड करंटली अगर हम बात करें यही देखने को मिल रहा है, हल्का हल्का हो रहा है बट ज़्यादा मेजर ऑल्ट्स में रैली नहीं आई है। आईसीपी ने थोड़ा सा अप गया है। ट्रेड वॉल्यूम लास्ट अभी भी 18% से डाउन है। सो अगर हम लास्ट सेवन डेज से कंपेयर करें तो अभी भी हम डिक्लाइनिंग लेवल पे ही हैं, बट हाँ येस आज थोड़ा सा एक बम देखने को मिला है, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं जैसे जैसे बिटकॉइन रिकवरी करेगा हमको ऑल्ट्स में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिल सकती है। सो ये ज़रूर वॉच आउट करें और बिटकॉइन का प्राइस, बिटकॉइन की डोमिनेंस ध्यान ज़रूर रखें। बात करते हैं आईसीपी के चार्ट की, तो ये चार्ट हमने आपसे शेयर किया था ग्रुप में पहले भी जब आईसीपी की वीडियो आई थी, एंड सेम चार्ट है, बस आज ये वाली एक लाइन मैंने एज अ सपोर्ट बनाई है और कोई भी चेंजेस नहीं है चार्ट पे, आप जाके चेक कर सकते हैं। सो, हमारा चार्ट एग्जैक्टली जो है वर्क किया था, हमने देखा था जो टॉप लेवल था टू दी पॉइंट रिजेक्ट हुआ था 57.02 को टच करके वहाँ से रिजेक्शन देखने को मिली थी प्राइस की। करंटली अगर मैं एक अच्छी सपोर्ट की बात करूँ जो देखने को मिल रहा है या हम कह सकते हैं वो कौन सा है, ये जो लेवल है 45.23 एक्ट कर रहा है अच्छा सपोर्ट। कब से अगर हम बात करें फर्स्ट नवंबर से, जब से हमको एक अपवर्ड रैली देखने को मिली है तो ये सपोर्ट ने होल्ड किया है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर डंप आता है, हमने ज़रूर नीचे जाते हुए देखा है 44 के अराउंड था आईसीपी, बट स्टिल 45.23 एक अच्छा एरिया हो सकता है जहाँ से आईसीपी होल्ड करे एंड अगेन पुश करने की कोशिश करे। प्लस मैं अगर मानता हूँ बिटकॉइन नीचे जा रहा है, अगर बिटकॉइन हम देखने को मिलता है कि 60,000 रीटेस्ट करे या 58,000 के एरियाज रीटेस्ट करे, तो कौन सा वो सपोर्ट लेवल है वर्स्ट टू वर्स्ट के सिनेरियो जो मैं मानता हूँ, तो कुछ एक्युमुलेशन आप 42 से लेकर 43 के एरिया के बीच में कर सकते हैं। बट जो एक मेजर एरिया मैं देख रहा हूँ जहाँ पे बेस्ट रहेगा अगर डंप आता है एक्युमुलेट करना, वो रहेगा 40.31 से लेके 40.99। क्यों? अब अगर आप ये एरिया देखेंगे ज़रूर हमको जो 37.62 की जो है रीटेस्ट होती हुई दिखी थी 27 अक्टूबर को, बट ये एरिया इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जो एरिया है ये लास्ट कब के ऊपर आया था, इसके अगस्त पे आया था। अगर आप देखिए अगस्त के बाद से ये एरिया ब्रीच नहीं हुआ है। नो डाउट आप देख सकते हैं नीचे विक्स ज़रूर गई हैं, बट ऑर्डर्स बहुत जल्दी रिफिल हुए हैं और हमारा सपोर्ट बहुत अच्छे से एक्ट किया है। सो 40.31 से लेके 40.99 बहुत इंपॉर्टेंट एरिया हो सकता है। कुछ ऑर्डर्स आप ज़रूर लगा लें, बेसिकली 37 से लेके 39 के बीच में आप ऑर्डर लिमिट में लगा के रख सकते हैं कि अगर आपकी किस्मत हुई डिप बाय करने में इतनी नीचे तो आप ज़रूर बाय करें। बट ओवरऑल मैं ये ज़रूर जानता हूँ कि जो ऑल टाइम हाई हमको देखने को मिलता है, जैसे अगर मैं मसारी पे देखूँ तो 400 कुछ ऑल टाइम हाई है, कॉइन मार्केट कैप पे देखें तो ऑल टाइम हाई ICP का 700 समथिंग है। अगर आप कॉइन मार्केट कैप पे देख रहे हो Binance के चार्ट पे तो इस पे ऑल टाइम हाई कितना है 2831। सो ICP के डिफरेंट ऑल टाइम्स आए हैं एंड काफ़ी लोगों का पैसा फंस गया था इसमें और बहुत बुरी तरह लॉसेस भी हुए हैं। सो, जिन्होंने लोएस्ट पे एंट्री ली है, बेसिकली जो इसका साइकिल लोएस्ट 27 डॉलर ही रहा है अभी तक एंड उसके नीचे नहीं गया है। एंड मैं मानता हूँ कि अगर हमको वर्स्ट टू वर्स्ट के सिनेरियो डिप देखने को मिलती है तो हम 38 वर्स्ट के सिनेरियो 37 से नीचे तो जा ही नहीं रहे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान ज़रूर रखने। आज भी जब रैली दिखाई है यहाँ से हमको देखने को मिली है ICP की 200 मूविंग एवरेज 4 आवर चार्ट पे जंप देखने को मिला है। ऊपर की मूविंग एवरेज आप देख सकते हो, ई एम एस और एम एस का जो ये मिक्सचर बन गया है, इसने एक्ट किया एज ए रेजिस्टेंस। हमारे पुराना डाटा 48.09 से रिजेक्ट हो गया प्राइस, जैसे कि मैंने हमारा चार्ट सेम वर्क कर रहा है। तो next important level of resistance कौन सा है, 48.09, उसके बाद 49.35 से लेकर 50.34, ये एरिया ज़रूर नोट करके रखें। प्लस नेक्स्ट एरिया रहने वाला है 51.23 से 51.77 का, जो मैं बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ। तो ये एरियाज हैं जो रिक्लेम करने पड़ेंगे फ्यूचर्स में। बट यह सब मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि आने वाले दिनों में हमको जो ऑल्ट सीजन होगा उसमें ICP काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्म करते हुए देखने को मिल सकता है और मोस्ट प्रोबेबली हमको इसका टारगेट देखने को मिल सकता है। यहाँ से डबल तो हो ही जाएगा, 60 70 80 डॉलर्स तक तो ये जा ही सकता है अगर एक बार इसमें अच्छा ट्रेड वॉल्यूम आना शुरू हो जाए। सो ये कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। किसी भी कॉइन पे इन्वेस्ट करते हैं तो प्लीज़ सारा अमाउंट एक साथ न देखें। करंट सिचुएशन ऐसी है कि अगर आप चाहें तो जब नीचे आएगा ICP, अगर मान लें यहाँ से रिजेक्ट तो हो चुका है, प्रोबेबिलिटी है अगर यहाँ से बिटकॉइन थोड़ा सा भी गिरता है नीचे की तरफ, अगर हमारे को फिर से ये वाला जो, जो ई एम ए है हमारी 4 आवर में 100 ई एम ए जैसे कल रिटेस्ट हुई थी, अगर वैसे ही रिटेस्ट होती हुई देखने को मिल सकती है तो हो सकता है ICP वापस नीचे आए। इस एरिया में आप थोड़ा बाय कर सकते हैं, डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करें। उसके बाद अगर ऊपर जाता है, अगर सपोर्ट अच्छी एरियाज पे कंफर्म हो जाते हैं वहाँ पे भी थोड़ी बाइंग कर सकते हैं, बट अगर फिर नीचे आता है वहाँ पे भी बाय करें ताकि आपकी एक एवरेज बन जाए और आपको लॉस ना हो। सो ये कुछ एरियाज़ हैं जैसे आप देख सकते हैं अगर आप ICP को अक्यूमुलेट करना चाहते हैं फॉर ऑल्ट सीजन। और बिटकॉइन की मैं बात करूँ, बिटकॉइन करंटली अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स रेजिस्टेंस पे फ्लिप करता जा रहा है। एंड अगर मैं बात करूँ रिसेंटली इसने 63,844 को रेजिस्टेंस पे फ्लिप कर दिया है, रिटेस्टेड था।
और रिटेस्टेड रेजिस्टेंस कह सकते हो इसको। सो करंटली सपोर्ट कौन सा है हमारे, एक माइनस सपोर्ट मिलेगा 62,933 पे। एंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट देख रहा हूँ मैं इस पूरी जो है एक डाउनवर्ड्स मोमेंटम का, ये है कि क्या बिटकॉइन 62,000 के एरिया से जंप करेगा, क्योंकि sixty two thousand area sixty one thousand eight hundred ninety पे जा सकता है। यहाँ से बाउंस होगा होगा क्योंकि 4 आवर पे 200 ई एम ए है, वो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ से बाउंस होना चाहिए। प्लस 62,000 पे क्या है, हमारे पूरा प्राइस एक्शन जो फर्स्ट नवंबर से लेके अब तक है उसका एक पॉइंट ऑफ कंट्रोल है। सो यहाँ इस एरिया में बहुत वॉल्टिलिटी देखने को मिल सकती है। अगर तो यहाँ से बाउंस मिला तो बहुत अच्छा बाउंस मिलेगा और सीधा हम यहाँ से 63, 64 का एरिया रिटेस्ट करेंगे। बट अगर यहाँ से हमको एक रिजेक्शन देखने को मिल सकती है तो हम नीचे भी जा सकते हैं टुवर्ड्स 58,000 से लेकर 56,000 के एरिया में। इन चीज़ों का ध्यान जरूर रखें। बाकी यही था अपडेट इस वीडियो में एंड I do hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो करें लाइक, शेयर अपने दोस्तों के साथ, उनको बताएं क्या सीन चल रहा है मार्केट में लेके बिटकॉइन और ICP को। एंड चैनल पे नए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल पे आएँ एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आपको सबसे पहले पता चले। बाकी डेली बेसिस पर एनालिसिस लेके आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।